हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? चलिए बनाते हैं tofu bhurji. बहुत ही टेस्टी लगता है और ये बहुत प्रोटीन रिच सब्ज़ी है। आप बच्चों को लंच बॉक्स या हस्बैंड के लंच बॉक्स में कभी भी आप बना सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। कढ़ाई ली है मैंने, उसमें थोड़ा सा मैंने ऑयल डाला। जब ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें हींग, जीरा, जब जीरा हमारा भुन जाएगा तो इसमें हम दो से तीन गार्लिक कट करके डालें, थोड़ा सा जिंजर। जब दोनों अच्छे से पक जाएँ तो इसी में आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, दो से तीन। मैंने नहीं डाला क्योंकि मैं बच्चों के लिए भी बना रही हूँ। फिर इसमें हम एक प्याज डाल देंगे कट करके। जब प्याज हमारा भुन जाए तो इसमें हम दो टमाटर कट करके डाल देंगे। फिर इसमें हम मसाले डालेंगे, हल्दी पाउडर, नमक, कोरिएंडर पाउडर, गरम मसाला वन टेबलस्पून। फिर हम थोड़ा सा हल्दी और डालेंगे। आप इसी के साथ आप कश्मीरी लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से हम मिक्स करके फिर हम ढक करके अपने मसालों को अच्छे से पकाएंगे। मसाले देखिए हमारे भुन गए हैं, ऑयल दिखने लगा है। फिर इसमें हम टोफू तोड़ के डाल देंगे। आप इसको ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। ये सब्ज़ी आप यकीन नहीं करेंगे, बहुत ही टेस्टी लगती है। पनीर की भुर्जी खाना भूल जाएंगे। ये कोई भी बना सकता है जो अकेले रहते हैं, बैचलर हैं। बहुत इजी रेसिपी है, आप ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए। देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। फिर इसको हम ढक करके फाइव मिनट तक पकाएंगे। अब बीच बीच में हम मिक्स कर देंगे कि नीचे लगे ना। फिर सब्ज़ी हमारी रेडी है। इसमें बस हम लास्ट में कसूरी मेथी डाल कर एक मिनट के लिए और पकाएंगे। मैं आपको दिखाना भूल गई हूँ। फिर देखिए हमारी सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है भुर्जी। अब इसमें लास्ट में धनिया पत्ता डालकर हम सर्व करेंगे। आप पराठे के साथ या सब्जी पराठा रायता के साथ आप खाइए, बहुत ही टेस्ट लगता है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thank you for watching.